दिल्ली के नरेला इलाके में आज तीन स्नैचर्स को रिक्षा चालक से मुबाइल चीनना महंगा पड़ गया। जब पबलिक ने आरोपियों को बीच रास्ते पकड़ लिया इसके बाद तीनों स्नैचर्स को पबलिक ने नंगा कर दिया और उनके कपड़े जिला दिये। यहां पर उतारके उसके कपड़े अर वाल काट रहे थे उसके बाद पता ने लंगा किया किया वह धर लेके चला गया वोग भी पीटते हुए। कितने लोग थे कोई गिंती यह नहीं था जी पब्लीक टिप्टी के टैम था जो आता था कि मारते गया है वो देखे नहीं जी अब बस हम अपने दुकान पर बाल काट रहे थे बस तो क्या चोरी की थी उन्होंने यह कह रहा था मोगा चोरी कर लिया है कंपनी सा रहा था रात म है वो चोर पकरा गिया बस कितने लोग थे यह जिन की पिटाएगी थे यह कह रहा था चार बंदा था मैं अकेला था वो लड़का कह रहा था बस और कोछ नहीं कह रहा जी तो कहां से कौन सी जगह पर हुआ था यह यह नहीं बताया जी कहा पर चे वो कंपनी सा रहा था जी बस दो लोग थे यह जीनों ने चोरी किया था वो जो चोरी किया चार बंदा कह रहा था तीन बंदा पकराया एक बंदा ने भाग गया एक बाग चार थे क्या नाम आपका राजकुमार शाकेत राजकुमार जी क्या हुआ था क्या देखा था अपने यहां पर सर यहां देखा था सुबह जो है लड़के यह तीन लड़कों को पगड़के इधर ले आते हैं और उसके बाद यहां कपड़ा उतारते हैं उसके बाद मारते पीटे ज जाते हैं पब्लीक कम कम हजारों के भीड में थी और यह जो है रोड पर उतारते हैं और बांग के ले जाते हुए देखा तो कौन शी जगह पर क्या हुआ था क्यों लेके जा रहे थे यह सर बता रहे थे पूछने पर जो है लोग बता रहे थे कि मोबाइल चोरी कर रखे थे तीनों एक लड़का ड्यूटे से आ रहा था फ्लाइवर के नीचे रेल पड़री के साइड में उन्होंने मोबाइल चोरी किया है और उसके बाद फिर उन्होंने फिर दुबारा वहां जाके देखा फिर वहां मिले तो उन्हों को पकड़के पिटाई उटाई कर रहे थे औ किसका आप कौन था कौन था मैं नहीं जानता हम लोग दुकान यहां चलाते हैं रोड पर आपके दुकान के सामने हुआ था यह सब जी दुकान के सामने पास में